समुद्र मन्थन के पश्चात जब असुर अम्रित कलश को लेकर पलायान कर गए तो मामा जी श्री हरी नारायन अपने मोहनी रूप में उसे पुनह प्राप्त करने में सफल रहे। वास्तव में देवी मोहनी के सौंदरिय के पीछे चिपा था श्री हरी नारायन की वो छलपूर्ण योजना जिसकी सहायता से उन्होंने सभी असुरों को अपने मुह के पाश में बांध लिया था। मेरे विचार से आप मेंसे ना तो किसी ने ये अमरित पान किया है और ना ही उसे कभी तिखा है। पर सर प्रथम इसे पाने के लिए आप मूर्तापूर्ण संघरश क्यों कर रहें आप सभी लोग। मैं कुछ समझाने देवी। बहुत सरल बात है। अमरित का घनतुर कलश के तल में अधिक होता है। और उसकी सतह पर कम। और अमरित का वास्तविक गुण उसी आंश में होता है। जहां वो सबसे अधिक घना होता है। और उपरी सतह का द्रिव्य तो अधिक प्रभावी नहीं होता। मुझे इनके शब्दों पुर्ण विश्वास इसलिए असूर राज होने के नाते मैं सभी असूरों को आदेश देता हूँ कि अम्रित वित्रणा देवताओं से आरंब किया जाए इस प्रकार मुहिनी अव्दाश की सौंदरिये से प्रभावित होकर असूरों ने उनकी समस्त अवस्थाओं को सुईकार किया और उनके द्वारा पुनाह चले गए चल पर विजय तो चल से ही पाई जा सकती है लंकेश किन्तु नराण भी ये भूल गए थे कि असूर भी छल में किसी से कम नहीं थे एक एक कर देवता तो अम्रित का पान कर रहे हैं किन्तो कहीं हमें प्राम्थ होने के पूर्व ये अम्रित कलश अम्रित से रित्थ हो गया तो ये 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 देवता नहीं है आदेवी ये ये हम में से कोई देवता नहीं है हम्रित पान कर लिया मैंने चल किया है तुमने अब आप कुछ भी नहीं कर सकते कोई शती नहीं पहुचा सकता मुझे क्योंकि अम्रित पान कर लिया मैंने हुच्ट हाँ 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 किन्तो शीष्विलग होने के पूर्व स्वर्भानू अमरित्पान कर चुका था हाँ गौरी पुत्र और इसी लिए उसका अंत नहीं हुआ था उसके शरीर और उसके शीष जीवित शेष थे और उसी दिन से सर्वभानू के शीष का नाम पड़ा राहू और उसके शरीर का नाम हुआ केतू और आज तक राहू सूर्य और चंद्रदेव के प्रती शत्रुता का भाव रखता है और उन्हें प्रभावित कर सूर्य और चंद्र ग्रहन उत्पन्न करता है क्योंकि उन्हीं दोनों के कारण ही तो पूर्व के सुवर्भानु की योजना विफल हुई थी और अन्य असुरों का क्या हुआ दशानन? वो अमरित पान्च से रुखने पर कैसे तयार हुए? वो कहां तयार हुए? और वो स्थिती एक युद्ध में परिवर्तित हो गई किन्तु अब तो देवता पुनह यथावत हो गए थे नारायन के छल के कारण और श्री युक्त होकर उन्हें बल और अमरत्वो दोनों पुनह प्राप्थ हो गए थे इसलिए उन्होंने सरलता से असुरों को पराजित कर स्वर्ग असुरों से छीन लिया नहीं मैं अभी इस सिंखासन पर नहीं बैठ सकता विजय प्राप्थी के उपरांत भी इंद्रदेव अपने सिंखासन पर इस्थित क्यों नहीं हुए क्योंकि तब प्रथम बार उनकी बुद्धी उनका साथ दे रही थी सिंखासन ग्रहन करने के पूर्द वो रिशिद दुर्वासा का आशिर्वाद लेना चाह रहे थे आप सभी अबुचित मार्क पर लोट आएं हैं देवगार और देवराजिंद्र ये आपका अनुशाशित आचरण ही है जिसके कारण आप सिंखासन पर स्थित होने के पूर्प मुझसे आशिष प्राप्त करने यहां पदारे है इस घटना के उपरांत आप सभी को ये ज्याद हो ही गया होगा कि जो अनुशाशन को अपने जीवन का आधार बनाते हैं उनकी प्रुष्ट शिरीहरी नरायन के कुर्म अवतार के समान शक्ति शाली और द्रिड होती है में भी सक्षम हो जाते हैं किसी भी कटनाएं का सफलता पूर्वक सामना कर उस पर विजय प्राप्त करने हैं तो सबल हो जाते हैं अब मेरा आशिष आपके साथ है किन्तुसमान रखेगा ऐसा तभी तक रहेगा जब तक आप अनुशाशन का पालन करेंगे अद्भूत प्रभू रिशी दुर्वासा ने तो देवतां को आशिष के साथ चेतावनी भी दे दी और ज्यान भी जिसके साथ ही उन्होंने उत्तम जीवन का एक नवी नियम भी स्थापित किया कि अनुशाशन जीवन का आधार उसकी शक्ति है जिसके बिना कभी किसी को प्रभू रिशी दुर्वासा आपको कोई कठोर शाप ना देखाएं तुर्शन है तुप उनकी स्तूति आरंब करनी चाहिए लंकेश लिए देदे नहीं गौररी पुत्र किंतु आपको चिंता करते हैं तो क्योंकि आपने तो руки कठा ही सुनाई कि कोई वह जो आप उनके शाप के भागी बनेंगे सरव अठाठा उचित कहां अपने गौरी पुत्र मैंने कोई बहुत तो प्रभू की स्तुति आरंब करते हैं हां किंतु आई ना लंकेश करते हैं हां कि त्रयों पर कम सदाशिवं नमा भी है उमापती जनीन कंठ जय अनक नमोस्तुते नमोस्तुते ओम नमाशिवाय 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 ओम नमाशिवा ओम नमाशिवाय, ओम नमाशिवाय त्रयम बकम सदाशिवम नमामिहे उमापती जै नील कंठ जै अनंत नमोस्तूते, नमोस्तूते भोलनात भत्तों के हो कश्ट से निवारते ये श्र्ष्टी सारी संकटों से शिभी है उबारते प्रणाम प्रभु मेरा भी प्रणाम स्विकार किजिये प्रभु कल्यान हो कहीं प्रभु रिशी दुर्वासा भी मेरे हाथों में प्रभु शिव शंकर शंबू के आत्म निंग को देखकर खुदी तो नहीं हो जाएंगे लंकेश आप तो स्वेम को प्रभु महादेव के महंतम भग मानते हैं जिसने स्वेम प्रभु से उनके आत्मनिक प्राप किया फिर अनुसाशन प्रियता का उधारन प्रस्तुत कर अपनी भक्ति का प्रमान दीजिए मुझे जब तक मैं और मेरे शिष्य नर्मदा नदी से पावन सनानकर लोटते हैं तब तक आप मेरे और मेरे शाहस्त्र शिष्यों के लिए भोजन की विवस्था कीजिए और इसका स्मर्ण अवश्य रखना लंकेश कि मैं नुजाशन के प्रती कि तक अठोर हूँ इसलिए है यदि हमारी हाँ लोटने तक आपने भोजन की विवस्था नहीं की तो आज तक आपने जो भी प्राप्त किया मेरे शाथ के प्रभाव से वो सब कुछ खोने के लिए तयार रही है और इसका स्मार वश्य रखना लंकेश कि मैं नुजाशन के प्रती के तक अठोर हूँ इसलिए यदि हमारी हाँ लोटने तक आपने भोजन की विवस्था नहीं की तो आज तक आपने जो भी प्राप्त किया मेरे शाथ के प्रभाव से वो सब कुछ खोने के लिए तयार रही है इस अनिर्जन वन और अल्प समय में प्रभो रिशित दुर्वासा और उनके एक सहस्त्र शिष्चों के लिए बोजन की वागस्था में कहां से करूँगा किन्तु रिशिवर और उनके शिष्चे यहां अतीथी के रूप में पधारे हैं इसलिए अतीथी सत्कार की नियम का पालन करने हे तूँ आपको ये कार्य तो संपन करना ही होगा लंकेश गौरी पुत्र यहां तो मेरे पास यही फल हैं जो मैंने प्रभो के आत्मलिंक पर अर्पित किये थे यदि मैंने रिशिवर और उनके शिष्चे के भोज है तूँ इन फलो का उप्योग नहीं किया वो भी मैं उन सभी को एक छोटा सा भी भाग प्रस्तुत नहीं कर सकूँगा गौरी पुत्र और यदि मैं एक छोटा सा भी अंश प्रस्तुत करने में सफल भी हुआ तो भला उससे किसका उदर भरेगा किन्तो आपको रिशिवर की इच्छा पूर्ती है तू भोजन प्रस्तुत करने का कोई उपाय तो करना ही होगा अन्यथा यदि आपने उनका क्रोध जागरित किया तो उसका परिणाम क्या होगा इसकी कलपना तो आप स्वयम कर लिजी लंकेश गोरी पुत्र सत्त कह रहे हैं प्रभु रिशिदुर्वासा का क्रोध तो कदाचित मुझे बज महीं करतेगा क्या ये सर्वता असंभब कारिया नहीं सौप दिया प्रभु शिव के अवतार रिशिदुर्वासा ने मुझसे ऐसा निवेदन कर ये कैसी यंत्रणा दे रहे हैं मुझे नहीं नहीं लंकेश ये यंत्रणा नहीं मातर आपके आराध्य के अवतार का एक छोटा सा अनुरोध है आपके अनुसार ये छोटा सा अनुरोध है, तो उस अनुरोध को पूर्म करने में आप ही मेरे साहता कीजिए न गौरी पुत्र आप तो विग्ण हरता है, सभी क्या विग्ण हरते हैं, तो मेरा भी विग्ण हर दीजिए न हे गजानन, आप तो संसार के समस्त संकट हरने का सामर्थे रखते हैं, समुद्र मन्थन के समय भी, आपकी ही पूजा से वो मन्थन संभव हो सका था इसलिए मेरी भी आपसे प्रार्थना है, कि आप ही मुझे इस विपत्ति से उभारिए, मुझे पर क्रिपा कर यहां भोजन का प्रवंद करवा दीजिए हमारे समवाद में इतनी बार भोजन शब्द का उचारण हुआ तो मुझे भी भूग का अभा सोने लगा है लंकेश भूग लंकेश मैंने ग्रहन कर लूँ मुझे ग्यात है आप मुझे प्रसाद ग्रहन करने से कदापी नहीं रोकेँगे है ना लंकेश तुम्हें ग्रहन कर ही लेता हो गौरी पुत्र नहीं नहीं गौरी पुत्र आहा अत्यंत स्वादिष्ट गौरी पुत्र यह यह कैसा अन्याय है गौरी पुत्र यहां मैं आपसे विनिति कर रहा हूँ और आप स्वेम अपना ही उदर भर रहे हैं अनुपम स्वाधेन का रुख जाईए गौरी पुत्र रुख जाईए गौरी पुत्र रुख ही नहीं रहे हैं अब क्या करूं गौरी पुत्र भोजन की विवस्था करने के विप्रित आपने तो उसे ही अपना आहर बना लिया जो मेरे पास था यह कैसी सहाय तक कि आपने गौरी पुत्र जैसे आप तो यही कामना कर रहे हैं कि मैं रिशिवर दुर्वासा के प्रचंद कुरोद का भागी बनू कुछ विशेश नहीं रहा यहां निकट में जो भी था वो इकत्र कर लाया था मैं फिर अब मैं भोजन की वैवस्था कैसे करूँ अप्रभु रिशिवर दुर्वासा के शाप से मेरी रक्षा कैसे होगी और वो आएंगे तो मैं कि आएंगे नहीं लंकेश्ट वो तो आ गये हैं को कि अप इतने शीग्र इतने शीग्र कैसे लौट आये रिशिवर अब दंड़िस्वरूप उनका शाब पाने के लिए तैयार हो जाएए लंकेश तो आप ने अबी तक भोजन की विवस्ता नहीं की लंकेश बैसे भी अमारा उदर भड़ चुका है और त्रिप्थ होने के अपरांत मास्त्र स्वाध हे तू भोजन करना अन का अब्मान है जो कभी किसी को नहीं करना चाहिए अर्थात आपको भोजन की कोई इच्छ नहीं है प्रभू नर्मदा नदी में पूजा करते समय हमें ऐसा अभास हुआ जैसे स्वयम ब्रहम सुरूप प्रभू ने त्रिप्थ होकर हमें वित्रिप्थ कर दिया हो अर्थात गौरी पुत्र जिन फलों का भोजन कर रहे थे वो मेरी ही सहायता हितु था क्योंकि उन्हीं फलों से रिशिवर और उनके शिश्य त्रिप्थ हुए तो ये सब आर्वेती नंदन गनीजी की ही कृपा है अद्भूत अद्भूत ओम गंगणबदे नमाः अम गंगणबदे नमाः आपका कोटी-कोटी धन्यवाद गौरी पुत्र, हल आपने ग्रहन किये, उधर प्रभु रिशित दुर्वासा और उनके शिश्यों का भरा और रक्षा मेरी हुई रिशिवर, यदि आप भोजन करने के चुक नहीं हैं, तो आप मुझे अपनी अन्य सेवा करने का आदेश दीजिए मेरे द्वारा प्रभु के दर्शन में विवधार उत्पन किया, लंकेश ने? आप जो भी अनुरोध करेंगे, उसे लंकेश रावण यथा शिग्र प्रस्तुत करेगा यूकि मैं तो कुछ भी करने में सक्षम हूँ आपको तो ग्यात होगा रिशिवर, लंकेश रावण ने प्रभु शिवशंकर शंभु को तसन्न कर उनसे उनका आत्म लिंक प्राप्त किया है और आपको भी अपनी सेवा और अपनी भक्ती से तसन्न करने का सामर्थ है मुझ में यह सामर्थ्य नहीं आइंकार एलंकेश आपके इस आइंकार के लिए आपको तंडित करना नी पार्य है तो क्या रिशिवर मुझे शापित करने जा रहे हैं पुझे रहे हैं यह पुझे रहे है जटुर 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 जटु लंकेश रावन रभू के आत्मिलिंग के साथ आप कभी लंका नहीं पहुंच सकेंगे आत्मिलिंग से वन्चित कर मैं तो अभी आपको एक उचित पार्ट सिखाने जा रहा था किन्तु पार्वती नंदन गनेश है आपके साथ मात इसलिए मैं आपको नहीं रोक रहा हूँ आप तो वास्तव में महान हैं गौरी पुत्र विग्न हर्ता है जिसका साक्षी आज मैं स्वैम बना हूँ आपने मुझे प्रभू के सभी अव्तारों की स्तुती करवाई और अब मैं आपकी स्तुती करने का इच्छुक हूँ आप अपनी इच्छ अवश्य पूर्ण करें लंकेश प्रणम्यं शिरसादेव गौरी पुत्रं विनायकं भक्तावासं स्मर नित्यम् आयुह कामार्थ सिथ्थये प्रथमं बक्रतुंडंच एकदंतं दुतीयकं तृतियं कृष्णं पिंगाक्षं गजबक्त्रं चतुर्थकं लंबोधरं पंचमं चशष्ठं विकतमेवच सप्तमं विग्नराजेंद्रं धूम्रवर्ण तथाष्टकं नवमं भालचंद्रंच दशमं तुविनायकं एकादशं गणपतिंद्वादशं तुगजाननं लंकेश कहीं आप पुना मुझे संशय की द्रिष्टी से तो नहीं देख रहे हैं नहीं नहीं गौरी पुत्र ये सत्य है कि संपूर्ण समय में आप पर संदेह करता रहा इसका विचार करता रहा कि आप मेरे समर्थन में हैं भी अथवा नहीं किन्तो अब मैं स्पष्ट समझ गया हूँ कि आप इस यात्रा में मेरे मित्र मेरे सहायक के रूप में मेरे साथ है आज का दिवस ढलने में अधिक समय शेश नहीं है गौरी पुत्र किन्तो आज मैं सुर्यास्त के पूर हूँ प्रभू के आत्म लिंक के साथ लंका अवश्य पहुंचूंगा रिशी दुर्वासा का वचन कदापी सत्य नहीं होगा फिर भले ही कोई भी मेरे समक्षी क्यों ना आ जाए ये वचन आप नहीं आपका एहंकार बोल रहा है लंकेश और एहंकार तो सदा ही विनाशकारी होता है लंकेश महादेव के एक अवतार की कथा तो मुझे भी ग्या थे जिन्होंने ये सिद्ध किया था कि एहंकार सबसे बड़ी आत्मगाती शक्ती है और अपने एहंकार से एहंकारी जीव स्वयम अपना ही विनाश करता है हाँ गौरी पुत्र ये तो प्रभु अवधूत की कथा है जिनके क्रोज से तो इंद्रदेव के अस्तिप्व पर ही संकट उत्पन हो गया था आपको प्रभु के इन अवतार की कथा ज्यात है गौरी पुत्र इसलिए आपके मुक से ही उनका वर्ण अंसर्वधा उचित होगा प्रभु के इन अवतार की कथा तो मैं सुनाओंगा प्रभु प्रभु मुशक जी आप प्रभु तुम यहां क्या कर रहे हो मुशक वो मैंने प्रभु गिनेश्टी के सुथी का स्रवन किया तो मुझे रहा ने गया और तुम हमारा पीछा करने लगे पीछा? ए मैं लेके इस? मैं तो आपके साथ चिल रहा था इंच आप्रभु प्रभु प्रत्तम पुशक जी ए ने था प्रभु वी तो ये कथा सुमाने का असर मैं कैसे खो सकता हूँ उच्छे था मुशक जी आप ही हमें ये कथा सुनाईए आवश्य प्रभा तो सुने ये समुत्र मंतन से देवी लक्षमे के पुनर्विवा होने जा रहा था और उनके विवा के संपून तैजारी भी हो गए थी सभी उस विवा जमारों में सम्मीद होने के लिए अदियुच्छा ही थे मेरे प्रभू गनेज जी भी किन्तो एक बहुत बड़ी समस्या थी जिस पर किसी का ध्यान अभी तक नहीं गया था किया था वो मुशक जी बताईए झते लिए बताईए झाल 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 झाल